Hello friends, welcome to GK study. तो हाल ही में ही जो है वो एक TB Elimination के ऊपर रिपोर्ट आई है, जिसमें राज्यों के तौर पर हिमाचल प्रदेश ने और हिमाचल प्रदेश की डिस्ट्रिक्ट ने भी जो है वो बहुत अच्छा परफॉर्म किया है। तो उसी के बारे में यहाँ पर हम इस वीडियो में बात करेंगे। वैसे आपने ये न्यूज़ पहले ही सुन ली होगी कि भाई टीबी उन्मूलन में जो है वो हिमाचल प्रदेश को पहला स्थान प्राप्त हुआ है, बट इसको जो है हम डिटेल में समझेंगे, ठीक है। कौन कौन सी डिस्ट्रिक्ट कौन कौन से रैंक पर है, हिमाचल प्रदेश कौन से स्थान पर है, हिमाचल प्रदेश की कौन कौन सी डिस्ट्रिक्ट कौन कौन से नंबर पर है, सभी को जो है हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। देखिए, सबसे पहले अगर हम बात करें तो दो हज़ार इक्कीस में टीबी जो है वो एक बहुत मेजर प्रॉब्लम है इंडिया के अंदर, ठीक है। अगर टीबी डिजीज का बर्डन देखा जाए इंडिया में तो दो हज़ार इक्कीस में जो है वो नब्बे परसेंट इंक्रीज हुआ है as compare to previous year, ठीक है। यानी कि टीबी के पेशेंट्स जो आपके दो हज़ार इक्कीस में मिले हैं, ठीक है, वो आपके प्रीवियस ईयर के मुकाबले जो है वो नब्बे परसेंट इंक्रीज हुए हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप समझ सकते हो कि कितनी तेजी से जो है वो ये ग्रो करता है। और ऐसे तौर पर जो है ऐसे में मतलब कि इसको एलिमिनेट करना बहुत जरूरी है और इसके लिए डिफरेंट डिफरेंट स्कीम्स चलाई जाती है, डिफरेंट डिफरेंट अभियान चलाए जाते हैं जिसमें अलग अलग स्टेट्स जो है वो आपकी परफॉर्म करती है, ठीक है। और जो सबसे अच्छा परफॉर्म करता है उनको जो है वो पहला, दूसरा, तीसरा स्थान दिया जाता है, जिसमें इस बार जो है वो हिमाचल प्रदेश को पहला स्थान मिला है। तो उसके बारे में कंप्लीट इस वीडियो में बात करेंगे। बट आगे बढ़ने से पहले हम आपको अपने कुछ कोर्सेज के बारे में बताना चाहते हैं। देखिए, आपका एचपीजेए का एग्जाम जो है वो नजदीक है, तो उसके न्यू एग्जाम पैटर्न के ऊपर अगर आप तैयारी करना चाहते हो जिसमें कंप्यूटर के बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है, एक सौ चालीस के अराउंड, वो आपको पता ही होगा, तो आप परीक्षा ऐप पर जाकर जो है वो उसको ज्वाइन कर सकते हो। कूपन कोड यूज कीजिएगा GKSTUDY50, ठीक है जी। GKSTUDY50 जो है वो आपको यूज करना है, ठीक है, और आप जो है आपको एकदम 50% का डिस्काउंट जो है वो इंस्टेंट मिल जाएगा। उसके बाद अगर आप एनटी का कोर्स ज्वाइन करना चाहते हो तो एनटी का हमने एमसीक्यू कोर्स लॉन्च किया है, जो कि हमने लॉन्च किया है GKSTUDY ऐप पर, ठीक है। तो GKSTUDY ऐप पर वहां पर जा सकते हैं, कूपन कोड यूज कर सकते हैं आप एनटी 2022। तो ये दोनों अलग अलग प्लेटफॉर्म पर हैं, आप जाकर एक बार जरूर चेकआउट कीजिएगा, ठीक है जी। तो चलिए मेन टॉपिक के ऊपर बात करते हैं। देखिए, सबसे पहले अगर स्टेट टीबी स्कोर यहां पर आप देखेंगे, ठीक है, ये ऑफिशियल रिपोर्ट है जो मैं आपको बता रहा हूं, तो ये स्टेट टीबी स्कोर है दो हज़ार इक्कीस का। तो इसमें अगर सबसे ज्यादा स्कोर आप देखोगे तो यहां पर आपका हिमाचल प्रदेश का सबसे ज्यादा स्कोर है, ठीक है। उसके बाद यहां पर आंध्र प्रदेश हो गया, उसके बाद उड़ीसा हो गया। अगर हम टॉप थ्री की बात करें तो सबसे ज्यादा स्कोर जो है वो यहां पर हिमाचल प्रदेश का है। उसके बाद आपका यहां पर देखेंगे, ये अगर आप मैप आपको पता होगा तो यहां पर आंध्र प्रदेश है और ये फिर उड़ीसा है। आपका जो इन, जो आपका हिमाचल है उसका स्कोर बानवे है, आपका आंध्र प्रदेश का छियासी है और उड़ीसा का आपका जो है वो पचासी है। और उसके बाद बहुत सारे ऐसे स्टेट्स हैं जिनके जो है वो आपके यहां पर स्कोर दिए गए हैं, मतलब कि सभी के स्कोर यहां पर दिए गए हैं और सबसे टॉप पर आपका हिमाचल प्रदेश है, ठीक है जी।
अब अगर रैंकिंग की बात करें तो सबसे पहले स्टेट वाइज पॉपुलेशन जिनकी 50 लाख से कम थी उसमें सबसे टॉप पर रहा है आपका सिक्किम, सेकंड पर रहा है आपका गोवा, फिर आपका तीसरे पर त्रिपुरा है, चौथे पर मेघालय है और पांचवें पर मिजोरम है, ठीक है। तो ये तो उनकी बात होगी जिनकी पॉपुलेशन आपकी 50 लाख से कम है। अब 50 लाख से ज्यादा वाले पॉपुलेशन में अगर बात करें तो हिमाचल प्रदेश जो है वो आपका पहले नंबर पर है, जो कि एक प्राउड की बात है अगर आप हिमाचल प्रदेश में रहते हो। सेकंड नंबर पर आंध्र प्रदेश है, तीसरे नंबर पर उड़ीसा है, चौथे पर गुजरात है और पांचवें पर जो है वो तेलंगाना है, ठीक है। यूटीज की बात करें तो दादर एंड नगर हवेली एंड दमन एंड द्वीप ये आपका पहले स्थान पर है। अंडमान निको, निकोबार आइलैंड जो है वो आपका सेकंड पर है, लक्षद्वीप जो है वो थर्ड पर है, पांडिचेरी आपका जो है वो फोर्थ पर है और लद्दाख आपका फिफ्थ पर है। तो ये है आपकी जो कि पॉपुलेशन वाइज दी गई है। और अगर आप ओवरऑल देखोगे तो हिमाचल प्रदेश, अगर मैं आपको यहां पर मैप में दिखाऊं, स्कोर वाइज देखोगे तो हिमाचल प्रदेश जो है वो आपका पहले नंबर पर है, क्योंकि सबसे ज्यादा स्कोर जो है वो 92 हिमाचल प्रदेश का है, ठीक है जी। उसके बाद यहां तो आपको पता ही लग गया कि 50 लाख से अगर ज्यादा पॉपुलेशन वालों की बात करें तो हिमाचल प्रदेश पहले नंबर पर यहां पर दिया गया है, ठीक है जी। अब बात करते हैं डिस्ट्रिक्ट वाइज। देखिए टॉप फाइव डिस्ट्रिक्ट की अगर बात करें तो सबसे पहले नंबर पर अगर आप पूरे देश में बात करेंगे सबसे पहले नंबर पर आपकी किन्नौर डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है। दूसरे नंबर पर चंबा है और तीसरे नंबर पर हमीरपुर है। यानी कि टॉप थ्री में अगर आप देखोगे, इन तीनों को मिला दिया जाए तो टॉप थ्री में आपकी हिमाचल प्रदेश की यहां पर डिस्ट्रिक्ट्स हैं जो कि टॉप फाइव डिस्ट्रिक्ट है। देखिए ये जो सर्वे करवाया गया था, गांव-गांव में टीमें भेजी गई थी, या आपके स्टेट के साथ साथ जो है वो आपके डिस्ट्रिक्ट्स में भी करवाया गया था कि भाई जो आपकी स्टेट के साथ साथ जो है वो डिस्ट्रिक्ट्स को भी यहां पर यह दिखाया जाएगा कि कौन सी डिस्ट्रिक्ट जो है वो टॉप पे है, ठीक है। तो यहां पर अगर टॉप फाइव डिस्ट्रिक्ट्स की बात करें तो सबसे टॉप थ्री में जो है वो आपकी हिमाचल प्रदेश की हैं, किन्नौर, चंबा और हमीरपुर, ठीक है। उसके बाद आपका अलीपुरद्वार यहां पर वेस्ट बंगाल की है, ठीक है। कोरापुट यहां पर ओडिशा की है, ये आपकी फोर्थ और फिफ्थ नंबर पर है। फिर यहां पर टॉप फाइव एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स की बात करें तो इसमें भी सबसे ऊपर जो है वो आपकी हिमाचल प्रदेश की चंबा डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है। और उसके बाद कोरापुट ये उड़ीसा, फिर डैन कनाल ये उड़ीसा में, फिर गजापति ये उड़ीसा, फिर बाकी जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं आपकी चार जो हैं वो आपकी उड़ीसा की है। बट यहां पर भी जो हिमाचल प्रदेश की सबसे टॉप है। टॉप फाइव ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट्स की अगर बात करें तो सबसे ऊपर यहां पर भी हिमाचल प्रदेश की है किन्नौर, ठीक है। फिर निकोबार से आपकी, फिर चंबा यहां पर थर्ड नंबर पर हिमाचल प्रदेश की है, उसके बाद यहां पर वेस्ट बंगाल और उड़ीसा की है, ठीक है। तो यहां पर आप देखोगे कि जो आपका यहां पर सबसे टॉप पर डिस्ट्रिक्ट्स हैं जो पहले पहले नंबर पर है, चाहे वो आपकी मेन डिस्ट्रिक्ट हो या फिर एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट हो या फिर ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट हो, इसमें सभी पे जो पहले नंबर पर है वो हिमाचल प्रदेश की है और ओवरऑल हिमाचल प्रदेश भी जो है वो आपका टॉप पर है, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं जो कि आपको पता होनी जरूरी है। बाकी इसमें ये रिपोर्ट तो बहुत बड़ी है, बहुत सारे प्रोग्राम्स चलाए गए हैं, ठीक है, कि कौन कौन से प्रोग्राम चलाए गए हैं, क्या क्या चीजें उसमें दी जाती है, ये सारी भी जो है वो आप ऑफिशियली डाउनलोड करके, जैसे यहाँ पर स्कीम बताई गई है, ठीक है, एनपीवाई, इसमें क्या होता है कि जो कंफर्म्ड टीबी पेशेंट होते हैं उनको R S five hundred per month दिए जाते हैं, ठीक है जी। उसके बाद ट्राइबल स्पोर्ट्स स्कीम है, ठीक है, इसमें सात सौ पचास रुपए वन टाइम दिए जाते हैं, ठीक है, अगर कोई टीबी पेशेंट कंफर्म है, ठीक है। उसके बाद अगर ट्रीटमेंट सपोर्ट सपोर्टर के तौर पर अगर दिया जाता है तो एक हजार रुपए दिए जाते हैं डीएस टीबी पेशेंट को और पांच हजार रुपए दिए जाते हैं डीआर टीबी पेशेंट को, ठीक है जी। तो इस तरीके की ये स्कीम्स चलाई गई हैं और आप इससे रिलेटेड हिमाचल प्रदेश में भी स्कीम्स पढ़ सकते हो कि कौन कौन सी चलाई गई है, अभी जो बजट आया उसमें क्या हेल्थ सेक्टर से रिलेटेड किया गया है, अगर एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, और क्या क्या चीजें जो है वो उसमें की गई है। तो ये सारी चीजें आपको पता होनी जो है वो जरूरी है। मेरा काम था आप तक नोटिफिकेशन को पहुंचाना। I hope आपको समझ आएगा। Thanks for watching. बहुत जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ।